चलिए, स्टार्ट करें, तो आज का हमारा जो टॉपिक है, वो क्या है, मेजरमेंट, मेजरमेंट, मेजरमेंट बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही जरूरी है, एसा टेक्निशन काम करेंगे, तो हमार लिए बहुत जरूरी और इंपोर्टेंट टॉपिक है, और हर जगह आपको measurement देखने जरूर मिलेगा वो कहीं भी हो आप workshop में काम कर रहे हो इवन घर में है या अब क्या हाँ जो स्वी से लेके स्वी भी measurement के according ही बनती है स्वी हो या फिर आप टाइटनिक प्लेन को देखे स्वी से लेके जो इस्पेस तक जाते हैं रॉकेट टाइटनिक तक की सब में measurement ही आता है आप जैसे किसी भी यह जैसे डिस्प्लेय है यह डिस्प्लेय भी measurement पर ही है ना नहीं तो आपको क्या लगता है कि हम एक ही जगह पर सब काम कर लेते होंगे क्या नहीं करते ना जैसे इत्ता बड़ा एक रॉकेट बन रहा है तो रॉकेट एक ही जगह पर बन जाता है क्या है नहीं बनता है यह प्लेन बन रहा है कुछ भी एक ही जगह पर नहीं बनता है सब के पार्ट क्या होते हैं असेंबल होते हैं तो और वह एक दूसरे से फिट क्यों होते हैं क्या reason है फिट होने के लिए कि measurement क्योंकि उसमें सभी का measurement हम देते हैं उनको उनको बोलते हैं यह आपको इस measurement के according बनाना है ठीक है उसके ही वज़र से वो part एक दूसरे से फिट होते हैं होते हैं टाइटनीक में देखते हैं टाइटनीक फ्लेन था वहां पर भी measurement लेके ही photo बना रहा था तो उसकी photo देखने के लिए क्या हुआ वो लोग देखते रहाए गए कौन जो फाल थे हो act का measurement देखते रहेगा है फो टो बना मैं तुमार को जो बोल रहा हूं न भी आथ जोड़-जोड़ के पढ़ दद्दा मेजरमेंट पढ़ लो पढ़ लो ऐसा ही तुम फिर कभी ना जाब rate पास जाओगे अभी मैं भीक मांगर हूं बाद दता देख लो देख लो देख लो फिर तुम जौब वाला के पास जाओगे जौब दे दे मैं तरह वास्ते नाचा जौब दे रहे ऐसा नहीं देगा हूँ अगर नहीं पढ़ोगे तो मैं बता रहा हूँ इसलिए मेजर्मेंट पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हर चीज मेजर्मेंट के एकॉडिंग ही बनती है मेजर्मेंट जो है मापन जो है क्या है प्रक्टिकल साइंस और टेकनोलोजी का एक बेसमेंट है मेजर्मेंट प्रक्टिकल यह प्रयोग आत्मक विज्ञान और प्रद्रोगी का आधार गूस है मेजर्मेंट अगर मेजर्में कि आपने कुछ छीजव थोड़ा बड़ा बना दिया हमने दिया अधा यह था चोल्धार काश्ट बड़ा था आपको उससे दिया आगे यह जक्न कर बेम के efficiency उसकी कम हो जाएगी तो measurement मेरा कहने का मतलब है कि आप जो भी आज आपने आसपास देख रहे हैं कुछ ना कुछ बहुत कुछ चीजे measurement की वज़े से ही हम इतने जादा आगे बढ़े हैं और आगे बढ़ेंगे और जित्ता जादा precise होगा उत्ता ही जादा हम आगे तो सबसे पहली definition हम देखते हैं कि measurement क्या है बिल्कुल सही है तुमारे दिमाग में आ रहा होगा कि measurement किसी चीज को measure करना कित्ता मोटा कित्ता बड़ा कित्ता लंबा है ना उसकी width क्या thickness क्या उसी को हम क्या बोलते हैं किसी का भी size मापने कोई हम measurement बोलते हैं बड़ थोड़ा स क्या कहलाता है measurement कहलाता है यह चीज को यह definition को थोड़ा याद रखे किसी भी भोतिक रासी का मान ज्याद करने के लिए किसी मानक किसी मानक से उसकी तुलना करना कि क्या कहलाता है मापन कहलाता है measurement कहलाता है और हमारी आम लिंग्विज में किसी वस्तु का पार्ट की मोटाई लंबाई चोड़ाई याद करने को क्या बोलते हैं उसके साइज को मापन शेते हैं यह तो याद रहेगा ना measurement की definition थोड़ी समझ में आई उसके बाद क्या बोलते हैं measurement कोई बोला है ना या पर भोतिक रासी भोतिक रासी अब भोतिक रासी क्या होती है भोतिक रासी इसी जिस संख्यात्मक रूप से प्रदर्सित दर्सा सकते हैं और उसको प्रत्यक्ष रूप से मापा जा सकता है यहां लिखा है ऐसी रासिया जिने हम एक संख्या द्वारा दर्सा सकते हैं और प्रत्यक्ष रूप से उसको क्या बोलेंगे हम भोतिक रासिया जैसे की लंबाई लेंट हुआ माश ताप चाल बल ये सब क्या हुए हमारी भौतिक रासी है मतलब फिजिकल फिजिकल पंट्रिटी समझ गए उसके बाद हम बात करते हैं मात्रक क्या होते हैं मात्रक क्या होते हैं किसी भी भौतिक रासी को मापने के लिए निर्धारित किये गए standard value को उस भौतिक रासी का मात्रक कहा जाता है किसी भी भौतिक रासी ये भौतिक रासी को मापने तॉनने के लिए निर्धारित की गए standard value को उस भौतिक रासी का मात्रक कहते हैं अधर अधर के लिए मीटर लीटर किलोग्राम आजी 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 और भी बहुत सारी होते हैं तो ये तीन चीज की definition थ्टा सा ध्यान में रखना है अपने को ओके हम नेक्स चलते हैं कि भाई हमारी units कित्ते टाइप की होती हैं तो हमारी जो units होती ही वो दो टाइप की होती है कौनसी कौनसी fundamental unit fundamental unit और derived unit fundamental को ही बोलते हैं हम क्या मूलभूत इकाई या मानक इकाई थीक है मानक इकाई और जो derived unit को होते हैं मतलब derived unit ठीक है यह आपने याद रखना है कि हमारी जो units होती है और दो टाइप की होती है fundamental और derived unit तो अब हम सबसे पहले बात करते हैं कि fundamental units क्या होती हैं ठीक है तो fundamental units, उन मात्रकों का उपयोग, जिसमें मूल रासियों के लिए किया जाता है, उन्हें जिन मात्रकों का उपयोग, मूल रासियों के लिए किया जाता है, उनको ही हम क्या बोलते हैं, मूल भूतिकाईयां, जैसे की क्या होती हैं, लंबाई, द्रविमान और समय, और हमारी साथ fundamental पंड़मेंटल कई नुक्ति याद रहने जरूर है कि इसकी यूनिट कि थिव कोसी होती है उनको देखते हैं हमार पास साथ फंड़मेंटल काईया है ठीक है वो देखते हैं कोंसी-कोंसी हमारी सबसे पहले आपको तो तीन को बहुत अच्छे से याद रखना है क्योंकि इसी के बेस पर हमारे डायमेंशनल फार्मूले बनते हैं विम्री सुत्र जिसको बोलते हैं MLT का नाम सुना होगा ना आप लोगों ने MLT अगर आप साइंस बेक्ग्राउंड से तो सुना होगा अधरवाइस नहीं सुना होगा ठीक है तो इसको जब हम डायमेंशनल फार्मूला बना कि बहुत मदत मिलेगी इनसे ठीक है तो हमारे जो फंडमेंटल में से तीन तो पता चल गई कि लेंटरमाच टाइम एक होता है टेंपरेचर टापमान ठीक है एक होता है करेंट एक होता है अमांट आप सबस्टेंस मतलब पढारख्रकी मातरा और एक luminous intensity, luminous intensity मतला जोती की ती उरता जोती की ती उरता ठीक है अब जोती की ती उरता इनका अब ये समझ गए, देखे, लंबाई का मातरे क्या होती, ऐसा यूनिट याद रखना है हमें इसको बहुत अच्छे से याद रखना है लंबाई की क्या होती है, मीटर, ठीक है, मीटर, और इसको, symbol इसको क्या होता है, M, दरवेमान की, किलोग्राम, किलोग्राम, हाँ, किलोग्राम, हाँ, वही केजी, किलोग्राम, केजी लिखते हैं इसको, इसका short form में यह होता है, time, समय का, समय बोलते हैं इसको हिंदी में, इस का सेकेंड ही लिखते हैं इसको से डरसाते हैं करेंट धारा इसको एंपियर यह याद रखना है आपको करेंट की यूनिट एसा यूनिट एंपियर होती है और इसको यह से डरसाते हैं ताप की SI unit क्या होती है Kelvin यह याद रखना है आपको Kelvin ठीक है तेम्प्रेचर का पादा चला Kelvin amount of substance पधार्थ की मातरा की SI unit क्या होती है मोल यह याद रखना ही रखना है आपने यह भी मोल यह आपके competition में बहुत पूछे जाते है लुमिनेश intensity मतलब जोती की पिवरता और इसकी unit क्या होती है Candela Candela भी निख सकते हो Candela भूलो या Candela भूलो ठीक है Candela होती है इसको CD से दरशाते हैं तो आपको यह साथ याद रखनी है अब यह record भी हो रहा है तो यह देख लेना एक बार और इसको इदा रखे ठीक है लेकिन इसको बार बार revision करोगे तो यह साथ यूनिट याद आ जाएंगी और इन यूनिटों का बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंस होता है बहुत बार competition में पूछा जाता है ठीक है अब fundamental units तो होती होती साथ है लेकिन हमरे पात दो supplementary unit भी होती है अब हम उनको देखते हैं कि पूरक इकाईयों को व्यक्त करने के लिए किया जाता है ठीक है एसे मात्रक जिनका उप्योग पूरक इकाईयों को व्यक्त करने के लिए किया जाता है उन्हें क्या बोलते हैं पूरक मात्रक या इसको supplementary unit भी बोलते हैं ठीक है प्लेन एंगल की रेडियेल और सॉलिट एंगल की इस्टे रेडियेल इनके और यह दोनों के सिंबॉल लेंड है यहाँ पर यह किए यह प्लेन हो गयाँ यहाँ पर जो यह थीटा होगा ना फ्लेन एंगल दर पाएगा त्रिक्रिक्ष का सालीड मतलब इसी को आप 3D में बना पर यहां पर एंगल बनेगा रिटी वाला होगा प्लेन एंगल टूडी होगा और यह 3D में आजाएगा ठीक है इसको इतना ही याद रहना है कि यह होता है अभी हम इनका बहुत लंबाई में वह बहुत सारी यूनिट पढ़ेंगे ठीक है मैं आगे यह वाल लेक्टर में बताऊं वही दिवार में, कि रेडियन में किता होता है, क्या होता है, वो सब पढ़ेंगे हम आगे, ठीक है? नेक्स देखें, अब हम बात करते हैं, कि system of unit कित्पी होती हैं, हमने units को कुछ system में divide किया हुआ है, ठीक है? तो system of unit, चार systems देखें हमने, unit के जो system होते हैं, वो चार होते हैं, जो international level पर क्या होते हैं, एक्सेप्टेड हैं, यह चारो system को international level पर एक्सेप्टेड किया जाता है, वो यह हैं, सबसे पहला है, क्या है? CGS, MKS, FPS और SI system, यह चार system होते हैं, जिसमें से जो FPS है, अब देखना, अभी और हम देखेंगी, इसमें भी दो और आते हैं, क्या-क्या होता है, एक बोलते हैं, British system, British का नाम समने, British system, ठीक है, British system, और दूसरा होता है क्या, metric system, इसी में से डिवाइड किया गया है, British लोग जो अंग्रेज लोग थे न, अभी भी आज देखेंगे, आप कहीं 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 पर देखना, फुट इंच ऐसा यूज करते रहते हैं, तो जो FPS जो system है, यह इसको ही British system का आजाता है, ठीक है, और जो यह MKS है, MKS system को, metric system का आजाता ह है, ठीक है, यह जो system था, यह लोग British लोग यूज करते थे, और यह, अब में, जो metric system है, वैसे अभी इंटरनेशनल लेवल पर यही यूज किया जाने लगा है, जो ISO, SI system होता है, और जो ISO system होता है, वो आजकल यही हो गया है, यह वाला, ठीक है, यह, इसको यूज किया जाने है, जो यह थे, हमारी physical quantities, भौतिक रासिया, तो उन्हीं से लेके बनाए, CGS मतलब, यह C से, C वाला length दरसाएगा, यह mass दरसाएगा, और यह, time, CGS मतलब, centimeter, centimeter, centimeter मतलब किसके लिए, length की, CGS system में length की काई क्या होती है, centimeter, mass की क्या होती है, gram, ठीक है, और time की, second, time की ना, कोई भी system हो, unit एक ही रही है, वो है, second, MKS में क्या होता है, meter, length के लिए, mass के लिए क्या होती है, mass के लिए, kilogram है, ठीक है, mass के लिए, kilogram है, और इसके लिए, second, है, वो तीन unit याद रखना है हमेरेता, fps में, fps में, fps में, foot, इसमें, अलग-अलग कई, डबल ए, pound, ठीक है, pound मतलब, mass के लिए, और, ये, second, time का second, ये length के लिए, ये, लंबाई के लिए, ये mass के लिए, और ये, time के लिए, याद रखना है, ये तो तुम, और SI में, जो ये वाली यूद होती, वो ये, ठीक है, meter, kg, second, SI में, तो समझ में आया, कि तीनों सिस्टम में क्या-क्या होती है, length, mass और time की unit, I think मेरे इताब से समझ रहे होंगे, आप लोग, ये समझना थोड़ा है, जरूरी है, क्योंकि बहुत ही important topic है, ठीक है, अब हम बात करते है, fundamental unit, जो हुए, fundamental unit के बाद जो हम, अब हमने पहले unit के देखे थे, fundamental एक थी और एक derived unit के बारे में बात करते हैं, वित्पन रासिया, ऐसी रासिया, जो दो या दो से अधिक fundamental units से मिलकर बनी होती है, वो क्या कहलाएंगी, वित्पन रासिया, derived unit कहलाएंगी मेरे साब से, और ये रासिया, एक दूसरे से स्वतंत नहीं होती, क्योंकि इनके साथ fundamental units मिली होती है, देखो, वे मातरक जो एक दूसरे से स्वतंतर नहीं होते हैं, तता मूल मातरकों से ही प्राप्त किये जाते हैं, और उसमें क्या होंगे, दो या दो से अधिक मूल मातरक, fundamental units क्या होंगी, दो या दो से अधिक होंगी, वही क् सब्सक्राइब कर रहे हैं जो भी राती क्या होगी फंडमेंटल से मिलकर बनी होगी उसमें दो या फंडमेंटल यूनिट्स होगी जैसे छेथफल की बात कर रहे हैं अर्या बोलते हैं अर्या में क्या है दो फंडमेंटल यूनिट में चूड़ाई चाहि होगी है। कि ऑधे तो जब एरिया में लेंठ भी मीटर में यहीं मीटर में मंदलब मीटर इंटु मीटर इस को बटतमज पारहें मेरी कि कैशे हम अभी मैं सब का बता रहा हूं तुम्हार जो इन पोर्ट्रेंट आते हैं जो फोस होता है फोस बिस देराउड उनीट है इसकी जो SI unit होती ही न यह याद रखना है बहुत अच्छे से force की SI unit Newton होती है समको याद रखना है ठीक है और जो यह work है work की SI unit क्या होती है June ठीक है इसकी SI unit बट CGS में भी कभी कभी देखना CGS में force की dine होती है और work की arg होती है तो इसका थोड़ा समय रिलेशन दे रखा है कि एक newton में दसकी घात पाथ डाई होती है ठीक है इसको थोड़ा सा याद रख लेना और एक जूल में कभी कभी पूछा जाता है एक जूल में दसकी घात साथ अर्ग होती है यह चीज़े याद रखनी पड़ेंगे आपको अब कैसे याद रखते हो तुम्हारी दिखाईए बट यह याद रखना पड़ेगा बार बार जब repeat करोगे न रिपीटेशन रिपीटेशन होगा तो याद हो जाएगे कोई दिक्कत नहीं इसमें याद रखना पड़ेगा लेकिए इसको देखें अब देखें कि यहाँ से छेथ फल का मैंने बताया अब खोर्स की यूनिट का इसे बनती है फोर्स क्या है एक्च्वल में फोर्स जो है वो क्या है एक्सलरेशन और मास का मल्टिप्लिकेशन है एक किलोग्राम मास को यदि एक मीटर पर सेकेंड के स्क्वाइर से एक्सलरेट किया गया तो वो क्या कहलाएगा एक न्यूटन फोर्स कहलाएगा कि एक केजी मास हो गया इंटू एक मीटर पर सेकेंड कर आए गया है एक्सलरेंट कर आए गया है यही क्या हो जाएगा हमारा फोर्स हो जाएगा तो फोर्स बराबर क्या होता है में, या पढ़ा होगा, फोर्स बराबर कहीं भी, में पढ़ा है, मास है, अरे रीज सेकेंड लोग, ठीक है, और आ क्या है, एक्सेलरेशन है, तो फोर्स से यहीं से बनाः क्राइब तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? केजी मीटर पर सेकेंड का स्क्वाइर लिख सकते हैं यही न्यूटन है अगर इसी को कोई बोले कि एक न्यूटन बराबर कितना होता है तो इसको केजी मीटर सेकेंड का स्क्वाइर लिख सकते हैं एक नड़ी यहां नजर नहीं आ रहा होगा मैं थोड़ा इस पर दिखाऊं ब्लेक बोर्ड पर यहां दिखाऊ यहां पर दीखेगा अच्छे से कि अफ बर्द एमें पढ़ा है यहीं से बंता है अफ बर्द एम होगया क्या मास को के जी में करें है और ए मतलब क्या होता है तोरण तोराण मतलब तोराण मतलब acceleration एक्सलरेशन एक्सलरेशन होता है न और हम तोराण की यूनिट क्या होती है मीटर पर सेकेंड का स्कॉरर होती ही न इसी को हम फोर्स यह फोर्स है याद रखना है के जी मीटर सेकेंड का स्क्वायर इसी को हम बोलते हैं न्यूटन तो यदि कहीं एक न्यूटन बराबर कभी कोई पूछे तो केजी मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर एक न्यूटन बराबर एक इतना होता है यह relation आपने याद रखना है ठीक है? यह relation याद रखेंगे तो क्या होगा पता है? अब देखो मैं यहाँ लिखता हूँ एक न्यूटन बराबर एक केजी मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर होता है अब कोई बोले कि बल का जो बल है ना उसका आपको विमी सुत्र बताना है तो आप आराम से इससे बता सकते हो है केजी का क्या होता है है एम होता है विमी सुत्र M.L.T से हम दर्साते ہے n Kah एम levar T अंतर दिखाते? ना उससे मैं थोडा तो विमी सुत्र बताने की कोशिशिश कर रहा हूँ तो इससे क्या हो जाएगा? M मीटर है मतलब L हो जाएगा हो जाएगा ना L T मतलब सेकेंट से है अब इसके मतलब T नीचे आ गया और स्केर हो गया हो गया ना तो हम कैसा लिख सकते हैं M L T माइनस लिख सकते हैं तो यह क्या बन गया फोर्स का विमिर्स उत्र बन गया समझ रहे हैं हमारी बात कभी अगर एग्जाम में आए कॉम्पीटिशन में कि फोर्स का विमिर्स उत्र कैसे निकालते हैं ऐसे निकलता है जब तक आप फोर्स को डिफाइन नहीं करेंगे उस तो विमिर्स उत्र नहीं निकलेगा फोर्स का डिफाइनेशन याद रखना है ठीक है कि एक किलोग्राम मास को accelerate करने में एक मीटर पर सेकेंड से accelerate करने में जो हमको क्या लगता है यह लगता है जो ताकल लगती उसी को हम क्या बोलते हैं एक न्यूटन बोलते हैं जो फोर्स लगता है जो ताकल लगती उसी को हम क्या बोलते हैं एक न्यूटन बोलते हैं य इस चीज़ को याद रखोंगे तो बहुत चीज़ बन जाएंगी अभी जैसे मैं अब लोगों को बता रहा हूं कि जैसे कि कि अपन यहां का जो भी है ज़िए आपको इनकी डेफिनेशन पता होगी ना कि इनकी डेफिनेशन पता होगी ना इनकी डेफिनेशन अगर पता होगी ना तो कर लोगो डेफिनेशन कैसे फोर्स मैंने बताया कैसे क्या होता है बल क्या होता है तो तुम्हार को ज्यादा अच्छे से होगा इन सबका तुम्हाराम से यूनिट और विमी सुत्र निकाल सकते हो कि कि समझ में आया कि थोड़ा भूत थोड़ा भूत आया होगा फिर से करके देख लेना इसको नेक्स चले हम यह विमी सुत्र निकाल के बताएं हम तुम्हारे को किसी एक का चलो हम तुम्हार को प्रेशर का विमी सुत्र लिकाल के बताता हूं मैं तुम्हार को प्रेशर का कैसे लिकलता है ठीक है हम लोकल वाला कर लेते हैं यूस प्रेशर जो होता है प्रेशर की डेफिनेशन क्या है दाथ की डेफिनेशन क्या है कि कोई भी लिक्वीड अगर क्या लगाएगा प्रेशर लगाएगा यानि फोर्स लगाएगा तो सभी डारेक्शन में समाल लगाएगा ठीक है फोर्स लगाएगा तो फोर्स प्रेशर की डेफिनेशन होती है, फोर्स अपान एरिजा, ठीक है, इसको हिंदिम बोलेंगे, बल, बटा, छेट पल, ठीक है, हाँ, छेट पल, यह याद रखना पड़ेगा, अब देखो, इसकी यूनिट कैसे निकालते हैं तुम्हों, अब हमार को पता है, बल क्य होता है, बल क्या होता है, M, A, M, A, याद रखना है, M मतलब मास, A मतलब acceleration, तो हम लिग दो, M, A लिग दो, चलो, यहाँ, अपार, छेट पल, छेट पल, इसके पहले बटाआज था, A, ठीक है, यहाद लिग दिया, अब मैंने M, A, को तोड़के बताए था, तो MA को तोड़के बताया था क्या बताया था एम मतलब इसको हमने बनाया KG क्या होगी BG में उसका क्या होगा मीटर गपर सेकेंड का square होगा न अपन अपज़को हम एसको आपا area के लिए मैंने क्या बताया था म ज़़कर टोड़ा ही मतलब मीटर अब नीचे सेकेंड ला लेंगे सेकेंड का स्कॉयर और मीटर का स्कॉयर लेकिन यह मीटर से एक मीटर से एक मीटर कट जाएगा यह स्कॉयर है तो अब क्या बचेगा हमारे पास केजी अपन मीटर सेकेंड का स्कॉयर लिख सकता हूं है, लिख सकते हैं न, यही और हो गया हमारे इसकी यूनिट हो गई, प्रेशर की, हो गई न, के जी, मीटर सेकेंड का इसको एक, अब इसको तुम यह भी लिख सकते हो, के जी के लिए क्या यूज़ करते हैं, बड़ा एम करना इसको, ठीक है, M इसके लिए L इसके लिए T का 2 तो हम इसको इसा लिख सकते हैं M L inverse T का minus 2 यह बन गया हमारा विमी सुत्र pressure का कभी कोई पूचे गाते हो और जदी इसकी unit निकालना है तो यहीं से direct लिकल जाएगी bulk unit क्या होती है Newton चेटबल की unit के होती है meter का square एक यह भी unit होती है एक पास्कल पास्कल भी unit होती है इसकी unit पास्कल भी होती है pressure की इसकी unit बार भी होती है यह याद रखना है आपको ठीक है पास्कल भी होती है और बार भी होती है और SI unit यह होगी आपकी Newton meter का square आपको एक है bisa यूणित है यह सब्सक्राइब करना अपने आप है अगर कोई इसका अपको लिकरना है उससे तोड़ करना कोई भी और विमी सुत्र याद करना अपने अपने बहुत बड़ा चास्त है अगर कभी एक्जाम में आ जाता है और जो भी इस रोग इस रोगी तैयारी कर रहे होगे आप लोग किसी अच्छे से एक्जाम कूल तो पूछ लेता है कभी कभी एक नंबर का पूछ लेता है किया कर सकते हैं विमी सुत्र लिकाल सकते हो और उसका एकाई भी लिकाल सकते हो तो फीक है एक अब हम चलते है बहुत ताइम हो जाएंग नेक्स्त क्या है कुछ यूनीट्स है जो एक्जाम में पूछी जाती है। important units हैं किस-kis के लिए लंबाई के लिए, द्रवमान के लिए और time के लिए, तमाई के लिए तो आपको ये याद रखने हैं, देखो सबसे बड़ी जो लंबाई की unit होती है क्या, parsec ये आपको याद रखना है और parsec लंबाई की unit है, ये भी याद रखने हैं, ठीक है, इसका कित्ता होता है, 3.08 इंटू ये सब पढ़ लेना आप, इतना इतना होता है, दूसरी unit क्या होती है light year तिसरी unit AU यहने astronomical unit AU का full form है astronomical unit और सब को मैंने meter में लिखके रखा है हां, कौन सा कित्ता बराबर होता है तो आप ये पढ़ लेंगे nautical meal या sea meal nautical meal ये अपने यहाँ यूज लेगी जब भी समुद्र की लंबाई, ये नापनी होती ना, समुद्र में जहार कित्ता चल गया, nautical meal से नापते हैं, ऐसे किलोमीटर से नहीं नापते हैं आपड़, ठीक है, micron ये याद रखना है वहीं आप लोगों को, कि एक micron में कित्ते मीटर होते हैं, तो दस की घात माइनस 6 मीटर होते हैं, ठीक है, ये भी याद रखना है, एक एंगे श्ट्रॉंग, इसको एंगे श्ट्रॉंग का जो ये होता है, वह ऐसा होता है, एंगे स्ट्रॉंग का जो सिंबाल होता है, वह ऐसा होता है, दस की घात माइनस दस, ये याद रखना है, दस की घात, माइनस दस, एंगे स्ट्रॉंग बराबर, थोड़ा वीडियो लंबा होगा लेकिन थोड़ा अच्छे से पढ़ देना इसको ठीक है यह बहुत प्रॉफिटेबल होगा कहां पर मेजरमेंट के पोर्षन में इसरो इसरो के एक्जाम में इसरो के एक्जाम को पॉइंट आउट करते हुए और डियाइडियो इन्ने एक्जामों को पॉइंट आउट करते हुए अपने लिये हैं तो यह लेंथ की एक फर्मी भी होती है फर्मी भी एक यूनिट होती है ठीक है और बहुत सारी होती है आर्क होती है बर्न होती है फिर्डगा जब भी बहुत सारी है हम इसको नेक्स लेक्चर में और कावर करेंगे ठीक है जो एकदम आती है कि मास के लिए क्वेंटल होती है आप लोग नापते हैं घर में स्वयाविन धान एक क्वेंटल में 100 kg सभी चौन मतलब एकजार के जी यह मास की उनिट है दरोभीमान की है a.m. al m u atomic mass unit ठीक है डाल टन यहां पर डाल टन है esti o n है वह ठीक है डाल टन यह भी के इस उनिट है मास की एम्यू सलज भी मास की उनिट है ठीक है कर go पाउंड यह इनको सब यह याद रखना है आपको कि एक पाउंड बराबर 0.4537 kg kg है र्यान रखे kg ठीक है चंद्र सेकर लिमिट 2.8 इंटू 10 रस टू पावर 20 kg ठीक है तो चंद्र सेकर लिमिट भी किसकी यूनिट है मास की यह याद रखना है ठीक है तो यह याद ना भी रखे तो चलता है एक ही याद रखना है तुमार को बाकि उत्ती इंपोर्टेंट नहीं है मैंने बताने की इसाब से रख दिया है अपके लिए लेकिन ये जो है ये चीज़े आपने याद करना ही करना है ये जो दो यूनिट है ना ये बहुत की इंपोर्टेंट है और ये एक्जाम में पूछी जाते हैं कि देख लेना आप लो सब्सक्राइब को आपने याद रखना ही रखना है अब कैसे याद रखोंगे मिर को भी नहीं पता बार-बार रिवीजन करोगे तो याद हो जाएगा अभी कोई साट कर्ट मेरे पास पता नहीं मेरे बी नहीं पता है इसका जो माइनस वाले परफिक्स हैं वो इस साइड है ये और कुछ कि दरश्टी से मैं बहा दो था है माइनस वन ठीक है वगर वो समझ में ना रहा हो तो डेसी सेंटी ओके लाइड बोलोने की वाज़े से थोड़ा सा चली गई ठीक है तो इसमें हमने क्या देखे थे कि परफिक्स हैं जो मिल्ट्रिक सिस्टम में यूज होते हैं तो हमको इनको याद रखना है ठीक है परफिक्स हैं जो मिल्ट्रिक सिस्टम में यूज होते हैं इनको हमको याद रखना है यह कब काम में आएंगे जब कभी पावर की हिसाब से कोडिंग कोशन आएगा कि जैसे kilo का मतलब क्या होता है तब में ये आपको काम में आएंगे kilo का या milli का मतलब क्या होता है micro का मतलब क्या होता है अभी देखना है इससे तुम्हारे को memory समझने में थोड़ी आसानी होगी जो memory होती ना मारी mobile की उसके लिए यहाँ पर थोड़ा सा मिलेगा आपको मेरे को इसा लगता है मेरे हिसाब से तो जो minus में जो use होते है वो हैं यह है dc centi milli ठीक है यह देखो dc का मतलब क्या होता है इसका symbol यह है और इसका power जो होता है minus 1 होता है ठीक है और जो यह होता है ना ठीक है इसका होता है minus 1 dc centi का minus 2 10 raise to power minus 2 milli का 10 raise to power minus 3 micro का 10 raise to power minus 6 याद करो micron अब आगया यह सब मीटर में याद रखना नहीं तो तुम लोग भूल जाओ यह मीटर में है सब सब मीटर में है क्योंकि लिखाई हुआ है मीटरिक सिस्टम में मीटरिक सिस्टम याद करो mks mks याद आया याद करो उपल जब मैंने तुमको बताया था यह micron इसको ऐसा इसका सिंबल ऐसा होता है मैंने यहाँ पर ऐसा लिख दिया micron का सिंबल ऐसा होता है micro का ठीक है नाllo जो नानो पारिकल के बाद चल रही ना नेनो पारिकल्स की बाद चल रही है वो यहां से पीको टेन देशन पावर माइननस 12 फेमटो 10 देश्ट पावर माइनस 15 मतलब 15 एक टो टेंवेस्ट पावर माइनस 18 कि जपटो टेंवेस्ट टूपावर माइनस 21 और योक्तो टेंवेस्टू पावर माइनस 24 यह माइनस के हैं अब प्लस में भी पूरे इतन ही है मैंने इतनी जग रकाई वैसे यहां के जो इपोटेंट है ना वैसे आप फैम्टों तक भी याद रखो तो चलेगा कोई दिक्कत नहीं बश्ट आपके नालेज के इसाफ से किसी इक सामने सिर्णा चोड़ा करके बोलना है तो मेरेको तो और याद है उसके लिए रख दिया है उनमील दिका से स्टार्ट करें मैं आप अईशरी स्टार्ट करता हूं प्लस में याद रखने का स्टाईल मतलब तो ब्लस में believing different to power और TOO किलो किलो ग्राम वाला समझते हैं किलो ग्राम अब देखो यहाँ पर किलो ग्राम का थूदा समेट ता मतलब है यह गोछे ही इसमें 10000 का Νख कर दिया अपने और जिए किलो जोड दिया मतलब इसमें 1000 का उना कर दिया आपने ठीक है किलो का वहीं से मेगा टेन रेस्ट टू पावर से किलो का तीन है यह याद रखना है बहुत इंपर्टेंट है मेगा अब यहीं से आपका देखना के भी के भी होता है ना किलो बाइट ठीक है एंबी मेगा बाइट मेमोरी होती है इसी वही है जी बी गीगा बाइट टेन डेस्ट टू पावर नाई लेकिन उसका थोड़ा वह के भी में दस तो चोबिस होते हैं यहाँ पर इतना नहीं होता है मैं थोड़ा से कोशिस कर रहा हूं कि आप लोग याद रख पाएं तेरा बा थीग है पेटा आने वाला है अभी तो टीवी तक ही चल रहे हैं पिश्त भी आएगा है तेटा का मतलब टेन डेस्ट टू पावर 15 एक्सा तेम डेस्ट पावर 18 जेटा टेंडरस टू पावर 21 और योटा यह आपको याद रखना है अ तो मैंने यहां भी काने जिसाब से बता दिया ठीक है और अभी तो पार्टी सुरू हुई है यह तो अभी बहुत कम है अभी आपको और पढ़ना इसमें अभी इससे मैं आगे की क्लास में इस रो से आए हुए तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं अब नेक्स क्लास में हम देखेंगे सबकी यूनिट्स को और भी देखेंगे ठीक है ठीक है ठीक यू नेक्स को लाट में लिखेंगे